हलो मैं हूँ प्रीतम अमेरिका से आज आप से वर्ल्ड की बेस्ट ऑपर्चुनिटी शेर करने जा रहा हूं इस कंपनी का नाम है आर नेटवर्क कॉर्पोरेशन यह है यूटा स्टेट यूएसे में इस कंपनी के पांच क्रियेटर से पांचों की बात तो मैं नहीं करूंगा लेकिन इनके दो दो में क्रियेटर से उनकी मैं ज़रूर बात बताऊंगा आपको संक्षेप में पहला क्रियेटर है वह कंपनी का प्रेसिडेंट रिचर्ड स्मित रिचर्ड स्मित जो है यह यूएस में मास्टर आफ बिजनेस प्लाइन के जरिये जाना जाता है रिचर्ड ने काफी कंपनी के लिए अलग-अलग बिजनेस प्लाइन बनाए और काफ जो मेज़रिटी जो कंपनी आज उनकी 800 मिलियन डॉलर के उपर की इसके अंदर वॉल्यूम हुई है और चार एसी कंपनिया है जिनके लिए इसने बिजनेस प्लाइन बनायते हैं उनकी तो आप समझ सकते हैं कि इस बंदे ने आज अपनी खुद की कंपनी खड़ी किये और नेट वर तो उसका प्लाइन कितना बढ़िया होगा यह आप ज़रूर मानोगे एंड में जब मैं पूरी ब्रिंडेशन आपको करके बताऊंगा इस बिजनेस प्लाइन के बारे में दूसरा जो हमारा आर क्रियेट उसका नाम है ट्रेंट वॉकर ट्रेंट वॉकर टेकी गाया है इसकी खुद की फिंटेक कंपनी है जो जानी आती है नेट चेन टू के नाम से ट्रेंट ने गूगल जैसी कंपनी को सीनियर हैड की तरह लीड किया तो क्रियेट अ फाइनेशियल ग्लोबल ऑपरेशन प्लेटफॉर्म इस बंदे को वॉल स्ट्रीट जर्नल कोट करती है अगर आपके पास नहीं है तो जिसनों ने आपको यह आडियो भेजी है उनसे आप मंगवा सकते हैं अब हम बात करते हैं कंसेप्ट की कंसेप्ट जो बिल्कुल सिंपल सा है कंसेप्ट है पर्चेजिस एंड कैश बैक लेकिन इन पर्चेजिस और कैश बैक के पीछे कहानी के है यहां पर हमारी कंपनी दो लोगों को साथ में जोड़ने जा रही है एक ग्लोबल प्लेटफॉर के जरीए जो टेकनलोजी से भरपूर है यह दो लोग को ने एक है खरीदार दूसरा है दुकांदार खरीदार जो हमेशा सस्ती चीज़े ढूंड़ता है करेक्ट आप भी जब कहीं पर जाते हो कुछ खरीदारी करने के लिए तो जरूर चार-पांच दुकानों में पहले ज बाके लेते हो तो जो खरीदार है वह हमेशा डिसकाउंट ढूंता है प्रमोशन ढूंता है ओफर जोन यह यह एक नेस्चरल कंजीूमर मेंटलिटी है कि हम हमेशा सस्ती चीज ढूंटे हैं दूसरी तरफ आते हैं दुकांदार की दरफ तो जब दुकांदार की बात करता सब आगए एक रेडी वाले लगाने एक रेडी लगाने वाले से लेकर टॉप की कंपनियास एर्लाइन्स फाइज स्टार होटेल यह सब आगए तो इनके जो हैं दो इस्टूज होते हैं दो इनको परेशानिया होती है हमेशा सोचते रहेते कि हमारे कुझ नए ने ग्राक कैसे से मिलें तो इसी वजह से आज एड़ोडाइजिंग इंड़स्ट्री इतनी बड़ी हो गई है ठीक है एड़ोडाइजिंग इंड़स्ट्री के अंदर सब आ गया न्यूस पेपर पैमफलेट्स मैगेजिन से लेकर आज इंटरनेट तक तो यह सब जो चैनल से एड़ोडाइज सब्सक्राइज होता है उसके बारे में बताता है और फिर दुकानदार उसके हिसाब से अपना लॉजिक यूज़ करता है कि इसमें मैं दूंगा तो मुझे फायदा होगा फिर दूसरी तरफ अगर किसी ने टीवी चैनल में अगर एड़ दा लिए तो वहां पर टीवी चैन कुछ पता नहीं होता है हमने एड़ दिये उसका हमारे को रिजल्ट कितना आएगा तो एक इशू यह हो गया दूसरा इशू है इनका कि अब गराक तो आ रहे हैं वह ऐसा क्या करें कि गराक फिर से फिर से फिर से हर बार हमारे पास आते रहें इसका मतलब यह है कि इनको हमे आज हमारी दुकान में आज हमारे बिजनेस में या आज हमारे कंसल्टनसी फ़र में आया है तो वह हमें किस तरह से फिर से वापस आते रहें या हमारे को रेफरेल्स देते रहें तो यह जो तीनों इशू है इस कंपनी आर नेटवर्क ने अपने प्लेटफॉर्म के जरिए इनको solution दिये अब यहाँ पर सबसे हमारी plus point यह है कि हमारी company सिर्फ एक company नहीं है बलकि यह एक bank भी है our network ने our bank बनाई है जो एक already operational bank को खरीदा गया है और इस bank के बारे में ज़्यादा जो information है वो company बताएगी जन्वरी launch में ठीक है? तो यह हमारा सबसे plus point है कि हम पहली company है वर्ल्ड की network marketing के अंदर जिसको खुद की bank है फिर दूसरी दरफ जो हमारा second plus point है वो आ रहा है जन्वरी में जब हमारी company की official launch होगी bank के बारे में बता जागा bank को launch किया जाएगा और हमारा visa debit card launch हो रहा है तो अब इसके उपर भी हम आते हैं end में अब हम बात करते हैं company की guidelines के बारे में company की 3 important guidelines है जिसके उपर पूरी company खड़ी हुई है पहली guideline है company की कि हम वहाँ पहुँचेंगे सबसे पहले जहां पर पूरी दुनिया जा रही है ठीक है तो वह यह company ने अरड़ी कर रही है और करके दिखाया दूसरा हम खर्च करने से जादा पैसे बनाएं याने हमारे पास ज्यादा पैसे होने चीए जितना भी हम खर्च कर रहे हैं उसके बाद में भी हमारे पास पैसे बशने चीए यह इनका second guiding principle है जो यह हम अपनी company क के जरिये हमारे को जोलबी इनके साथ जुड़ रहे हैं उनको यह दिखा रहे हैं तीसरा जो guiding principle है जो मेरा सबसे फेवरेट है वह यह है कि अपनी जान दे दो दूसरों की भलाई करने में दूसरों को आगे लेखे जाने में तो इस तरह का मैंने guiding principle आज तक 15 साल के कैरियर मे नेटवर्किंग के कहीं भी नहीं देखा है तो यह इनके guiding principles हो गए अब यहां पर company के यहां दो दरह के लोग जॉइन होते हैं एक होते हैं जिनको हम बोलते हैं free members यह fan club ठीक है यह वो लोग होते हैं जिनको सिर्फ company की benefits चाहिए और जो भी company करने जा रही है जो इनको दे सकत freedom में देगे अब हम आते हैं दूसरी तरफ दूसरी तरफ के लोग वह होते हैं जो company को आगे लेके जाना चाहते हैं जो network बनाना चाहते हैं जो दूसरों को भी invite करना चाहते हैं कि आप हमारे साथ जूड़ ज़ूआओ आप भी अपनी purchases में वणा सकते हो तो इनके लिए company ने बनाया है एक बिजनेस मॉडल जिसका नाम है नेटवर्किंग की दुनिया में ग्लोबली फोर्स्ट ट्री इंटु टेन मेट्रिक्स यह मेरी भी फेवरेट मेट्रिक्स है इस मेट्रिक्स में आने के लिए सबसे पहले हमारे को एक मेमर्शिप साइन अप करनी पड़ती है जहा करने के लिए एस फ्री मेंबर जैसे मैंने आपको बता है कोई मेंबर्शिप फी नहीं उसके अंदर कोई भी फ्री मेंबर जॉइन कर सकता है बिलो चार्टर मेंबर चार्टर मेंबर वह होता है जो हर महीने सब्सक्रिशन पे करेगा कंपनी में और मैं बताऊंगा उसके सब क्या मिलता है तो एज चार्टर मेंबर अगर मुझे जॉइन करना है तो मेरा माइंड सेट क्लियर है कि मुझे इस में इस कंपनी के जरीए बिजनिस करना है तो यहां पर हम पहले महीने में अभी हम जैसे प्री लॉंच में तो प्री लॉंच में और जो जनवरी में जो लॉंच होने वाली है उसके लॉंच होने के एकदम से बाद में हमारा नया कंपनेशन प्लाइन चालो जा तो मैं आपको दोनों एक साथ में बताते जाओंगा तो अभी जब हम प्री लॉंच में साइन अप करते हैं तो पहले महीने में हम लोग के अंदर कंपनी हमारे को दो चीजें देने जा रही है थर्टीए डॉलर के अंदर हमारे को एक बिजनेस सुइट मिलेगा क्योंकि हम बिजनेस करने जा रहें जिसकी वज़ा से कंपनी हमारे को एक पूरी फुल फ्लेजट ब्लाइब बैक ऑफिस देगी जहां पर डैश्ब एक आर ट्रेवल प्लाटफॉर्म देने जा रही है आर ट्रेवल प्लाटफॉर्म का मतलब यह हुआ कि वह एस गुड एस ट्रेवल एजनसी हो गई आप उस ट्रेव आर ट्रेवल के प्लाटफॉर्म के जरीए आप अपनी खुद की फ्लाइट की रिजरवेशन करवा सकते है होटल बुकिंग कर सकते हैं, क्रूज की रिजर्वेशन कर सकते हैं, कार रेंटल बुक कर सकते हैं और वहाँ पर हमारी एक सर्विस और है, जहां पर अगर आप किसी ग्रूप बनाना चाहते हैं ग्रूप, वैकेशन ग्रूप, तो उसमें एक फॉर्म आप भर सकते हैं यहाँ पर company को आप सब detail पे रहे हैं- कितने लोग जा रहे हैं- कहां- जा रहे हैं- कहां- कहां वजिट करना है ciao कुण सी तारिक से कहां तह modo touches तो company आपको एक पूरा package बनाके देगी जो एकदम से discounted रहेगा तो यह जो हमारा art portal है इसमें guaranteed lowest prices है ठीक है अब यहां पर हम सबसे पहले बात करते हैं जो launch होने जा रहे है जन्वरी में जन्वरी में company जो है वो हमारी launch के बाद इसकी प्राइस जो हो जाएगी सेवंटी फाइड डॉलर्स जो पहली बार जॉइन कर रहे हैं और फिफ्टी डॉलर्स जो लोग हर महीने अपनी सब्सक्रिशन पे करेंगे हम सब जो प्रिलाउंच में जुड रहे हैं तो उनकी भी company जो है सेवंटी फाइड की जगा फिफ्टी डॉलर्स चार्ज करेगी क्योंकि हम अलड़ी पे कर चुके अपने 68 डॉलर्स तो जन्वरी से लेके हम सब लोग 50 डॉलर्स पे करेंगे 50 सब्सक्रिशन है लेकिन हमारा जन्वरी से बैंक का एप आ रहे हैं तो यह जो 12 डॉलर एक्स्ट्रा है वो यह बैंक की एप की कॉस्ट है और यह कमिशनल नहीं है इसके पर कोई कमिशन नहीं मिलेगी यह company के कॉस्ट को कवर करता है बैंक अप के तो यह हो गई हमारी जो यह बैंच में जो लोग भी अपने तीन मेंबर्स बना रहे हैं पहले हम बात कर लेते हैं इसके बिजनेस मॉडल का हां तो हम अब बिजनेस मॉडल की बात करेंगे और यह जो हमारा बिजनेस मॉडल है यह concept है मैट्रिक्स में से इसको हम बोलते हैं ग्लोवली फोर्च्ट ट लोवली फोर्स मैट्रिक्स है 3x10, 3x10 का मतलब यह हुआ कि हमारे नीचे में 3 लोग होते, उनके नीचे में भी 3 होंगे, उनके नीचे में भी 3 होंगे, याने 3x3x3 करके, यह multiply तो जाएगा, ठीक है? 10 का मतलब यह हुआ जो second figure है 3 into 10 10 का मतलब यह हुआ कि company हमारे को 10 levels में pay करेगी यहाँ पर हम US में levels की जगाप इसको बोलते है tiers तो company यहाँ पर हमारे को एक condition ले रही है बोल रही है अगर आप मैं आपको 10 level में payment करूँगी तो एक condition है आपको भी 10 लोग enroll करने पड़ेंगे इसके लिए कोई timeline नहीं है यान इसका मतलब यह हुआ कि अगर मैं 3 लोग लेके आता हूँ अपनी तरफ से तो company मेरे 3 levels unblock कर देगी यान उनको खोल देगी commissions कमाने के लिए है ठीक है तो फिर अब यहां पर company ने एक intelligent move किया है जो matrix plan में कई लोग सोचते हैं कई लोग जो करते हैं उनको पता है कि इसके अंदर एक सबसे बड़ा loophole ले loophole कौन सा है अगर हम किसी को अपने नीचे में non working बंदे को लगा देते हैं या किसी ने अपने मावाप को नीचे में लगा दिया कौलिफाय करने के लिए या बच्चों को या अपनी सास असूर को वो तो कुछ करेंगे तो उन्होंने इसको इंटेलीजेंटली इस loophole को इस weakness को निकाल दिया कैसे कंपनी हमारे को बोल रही है आपको दस करने तब मैं आपको दस लेवल में पेमेंट दोंगे अगर आपने चार की आपको चार लेवल की पेमेंट में मिलेगी उनके नीचे में जो लोग जॉइन हो रहे हैं तो उनके नीचे से पेमेंट आपको नहीं है क्योंकि आप एक्टिव नहीं हो तो यहाँ पर अगर हम दस करते हैं तो हमारे नीचे में जाते हैं सिर्फ तीन तो जब ये तीन हमारे नीचे में जाते हैं तो बाकी के साथ कहा जाएंगे तो ये साथ जाएंगे इन तीनों के नीचे में जो next available space खाली रहेगी वहाँ पर company इसको इस तरह से काम करती है इसको हम बोलते हैं spillover आप इंडिया में बोलते हैं इसको आउट फिल ये company top to bottom जो system इन्हों ने बना है वो top to bottom इसको फिल करता है और फिर left to right और right to left ये इस तरह से चलेगा याने सब को equally spillover है अब जो spillover है कई लोग समझते कि ये company अपनी तरफ से लोगों को दाल रही है नहीं company का जो system है जो software है वो सिर्फ spillover का यहां पर मतलब होता है कि जो भी extra लोग है उनको system systematically उनको organize करते जाता है नीचे में ठीक है यह एक किया यह दो किया लेकिन उसके नीचे में भी और भी लोग जुड़ते जा रहे हैं अब उसके पैसे जो मिलेंगे वह इसके मिस हो जाएंगे क्योंकि यह active नहीं है तो इसकी वज़ए से अब वह भी active हो जाएगा बोलेगा इतने पैसे इतने लोग नीचे में आ रहे नेटवर्कर जिनके लिए यह प्लैन बनाया गया है तो हर सब्सक्रिशन के उपर कंपनी हमारे को हर महीं ने दो डॉलर की इंकम देती है ठीक है तो जस्ट इमेजिन कीजिए आप के इस मैट्रिक्स के अंदर होते हैं अगर आप 392781 फिर उसके बाद में 243 फिर बाद में 729 इसे करते करते आप इनको समप करोगे इनको प्लस करोगे तो आपको एक फिगर आएगी 88,572 लोगों की चार्टर मेंबर्स की जस्ट इमेजिन कीजिए अगर आपको पूरा यह मैट्रिक्स फिल हो जाता है और इसके बारे में भी कंपनी ने हमारे लिए एक बहुत ही कंपेंसेशन प्लैन है जिसकी वजह से अगर हम उसकी गाइडलाइन पर चलते हैं तो धाई महीने के अंदर जो मैं अभी आपको इंकम बताने जा रहा हूं वह हम धाई महीनों के अंदर कमा सकते हैं 88,572 चार्टर मेंबर्स इन सब के उपर हमारे को कंपनी दोदो डॉलर दे दिये करेक्ट इसको आप मल्टिप्लाइ करोगे तो यह हो जाते हैं 177,000 डॉलर्स नियरली इसको आप अगर अपने सतर रुपए में कंवर्ट करेंगे इन से मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह हो जा अब जो नया प्लाइन लॉंच करने जा रही है जनवरी से वहां पर कंपनी ने एक एक बड़िया सिस्टम कर दिया है कि जो नए लोग ठीक हम जो प्री लॉंच में जॉइन होके क्वालिफाइ होते आ रहे हमको भी वह बेनेफिट मिलेगा हमारे को वह टाइम लाइन नहीं करनी पड़ेगी लेकिन जो नए लोग जोइन होंगे जनवरी से लेके उनकी बैक एक एक हफते का कॉंटाउन टॉफ स्त कुणक लगाası यहाने कि साथ दिनों के अंदर उनको 30 अपनी id साइण अप करनी है जैसे यहां पर आपको वह बतायाacă कि यहां पर आपको इंकम लेने के लिए 10 लेवल में कितने करने पड़ते हैं 10 लोग तो अब अगर आपके तीन हो गएं प्री लाउंच में या उसे ज़्यादा और अगर आप नए हो जनवरी से अगर आप में तीन कर दी हफते के अंदर तो कंपनी आपके पूरे के पूरे आप 10 लेवल को अनब्लॉक कर दे या आप 10 लेवल में से कमाई कर सकते हैं बिगर एक्स्ट्रा साथ लोगों को लाए तो इसके अंदर क्या होगा अगर आपके तीन लोग जिनको आप लेके आयों उनको भी आपने यह बता रहेगा कि कंपनी आपके भी बैक आफिस में साथ द दिन में तो आपका भी अनब्लॉक हो जाएगा दस लेवल तो अगर सब लोग अपने एक-एक हफते में अगर करते आते हैं इसका मतलब हो गया दस हफतों के अंदर हमारे दस लेवल्स फिलप हो जाएंगा पूरी मैट्रिक्स फिलप हो गई ओके यह परफेक्ट प्लैन है अब हम चार्टर मेंबर हैं जब हम जॉइन करते हैं 60 डॉलप पे करते हैं लेकिन जैसे हम 10 मेंबर्स एन्रोल करते हैं कहीं सबी किसी भी कंट्री से आज हम 86 कंट्री में से एन्रोल्मेंट कर सकते हैं ठीक है तो कंपनी हमारे को बना देती है चार्टर मेंबर से फाउंडर म मेंबर का मतलब यह है कि हमको कंपनी एक बोनस देने जा रही है जन्वरी से जो भी प्रिलाउंच में फाउंडर मेंबर बन गए या जो फाउंडर मेंबर नए जन्वरी से बनने शुरू होंगे तो कंपनी उनको एक सेकेंड आईडी लगाने की इंविटेशन देगी यह बोन कंपनी फर्स मन्त की पेमेंट करनी है 75 की हर महीने फिर फिस्टी डॉलर्स पे करेगा फिर वहां भी तीन कर दिये साथ में तो फिर उसके दस लेवल ब्लॉक हो जाएंगे तो यह पूरा काम वहां करेगा अगर उसको सेकेंड आईडी चाहिए अब दूसरी जो में बात कंप 19 लोग नहीं हो जाते 19 चार्टर मेंबर्स नीचे में याने तब तक कंपनी उनको डिफरेंट्स पे करते रहेगी जो महीने का उपे करने कितना पे करते 38 तो एक एग्जेंपल दे रहा हूं अगर आपने अपने तीन लोगों को जॉइन करवा लिया इन तीनों ने भी अपन माइनस 24 डॉलर्स याने हो गए 14 डॉलर्स ठीक है तो यह जो डिफरेंशल बोनस है यह काफी लोगों के लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग है और फैर भी नहीं है तो इसके लिए कंपनी ने अच्छा सोचा कि जनवरी से लेके जो लोग भी अपने 50 डॉलर्स पे करें जिनके भी तीन हो गए या जो तीन करने जा रहें जनवरी से नहीं लोग तो फैबुरी ओन्वर्ड कंपनी लाइफ टाइम के लिए 50 डॉलर्स का गैरेंटीड बोनस आपके वालेट में हर महीने क्रेडिट करते रही इसका मतलब यह हुआ कि हम हर महीने 50 डॉलर्स पे कर रहे हमारे को फिफ्टी डॉलर्स का गैरेंटीड बोनस भी आ रहा है प्लस उसके अलावा हमारे को ट्रेवल प्लाटफॉर्म बिजनेस स्वीट यह सब हमारे को एडिशनल यह एडिट वेलियो हो गया तो यह सब उने जा रहा है जन्वरी से अब हम आते हैं जो सेकेंड हमारी इंकम है ठीक है इस सेकेंड इंकम को हम बताते हैं as a global revenue share इसके बारे में मैं अब ज़्यादा बात नहीं करूंगा क्यूंकि यह company launch के समय इसको पूरी detail में समझाएगी तो global revenue share के बारे में सिर्फ में दो चीजें बताऊगा एक उसकी qualification क्या होती है और वहाँ पर कैसे income आती है हमने देखा कि यह जो global network हमनारा जो global forced matrix है उसके अंदर subscription में से source है उसका income का जहां से हमारे को पैसे मिलते है जो global revenue share है वहाँ पर company ने क्या किया है कि company ने अभी इसको यूएस में start किया है तो यूएस के अंदर company ने अलग-अलग concierge services बनाई है concierge service का मतलब यह है कि company की तरफ से एक staff होगा जो हमारे को guide करेगा उस service को लेने में और उसके फेरिश होने तक एक example लेते हैं जैसे गाड़ियां हो गई autos तो company वहाँ पर हमारे को अगर जो भी चार्टर मेंबर या जो भी फ्री मेंबर अगर company के तुरू लेता है कोई गाड़ी यूएस के अंदर तो company उसको discounted price में गाड़ी खरीद के देती है यानि उसको help करती है खरीदने में पैसे तो उसको पर करने लेकिन company उसको discount लेकर जो ज़रूरी नहीं कि किसी शोरूम से जाके डायरेक खरीदने में उसको मिले तो company की तरफ से लेने company की help लेने की वज़ए से उसको discount मिलता है प्लस उसको घर बैठकर गाड़ी मिल सकती है यानि उसको paperwork करने की परस्नली जाके जरूत नहीं है पूरा company उसको follow up करेगी तो इसको बोलते हम और आउट उस अब आर का मतलब एक्चुली क्या जैसे आपने देखा होगा कि हमारी company का नाम भी है आर नेटवर्क तो आर याने हो गया हमारा जैसे हम हिंदी में हमारा बोलते हैं तो इंग्लिश में उसको बोलते हो यू आर हम प्रोनौंस करते हैं लेकिन अवर का मतलब यह भी हुआ है याने समय तो अमेरिका के अंदर ओ यू को silence रखते हैं उसको बोलते हैं आर आर का याने मतलब हो गया हमारा तो इसलिए अब जो भी हमारी जो भी services आएंगी सब के आगे में एक आर लगा रहेगा और वो आर हमारी company का official logo भी है तो इस तरह से आर network फिर हमारी जो बैंक के वह है आर बैंक फिर जो हमारी concierge services हैं उसके अंदर आ गया आर आउटो आर mobile आर mortgage mortgage याने home loans फिर आ गया आपका आर meds याने दवाईयां pharmacies फिर हो गया आर पेट मेड जहां पर आपको अपने जो पेट से उनकी दवाईयों के लिए तो इस तरह से company ने अलग-अलग services बनाई हुई है इसको हम बोलते concierge services दूसरा है हमारा आर पक्स आर पक्स के अंदर आपको company discounts लेके देती है अलग-अलग businesses में जैसे restaurants हो गए दुकाने हो गई तो company ने launch तो 9 में से चालू किया है अपना network का लेकिन company background में काफी सालों से काम करते आ रही है वहां पर पूरा वो तैयारी करते आ रहे थे पूरी blueprint बन गई है अब उस blueprint को company phase by phase उसको launch करते जा और उसको execute करते जा रही है तो company ने already US के अंदर North America के अंदर पांच लाक बड़ी-बड़ी businesses के साथ sign up किया हुआ है इसके बारे में आपको जानकारी मेरे टेलिग्राम चैनल से मिल जाएगी जहां से आप जो आर पेटमेट का जो पीडिएफ है वहां पर आप उसको खोल के देख सकते हैं कितनी बड़ी-बड़ी companies हमारे उस पीडिएफ के अंदर में नीचे में लगी हुई है फार्मासी के तो अब आते हैं हम ग्लोबल रेवनिश रूप कर रहे तो ग्लोबल रेवनिश शेयर जो आता है वह in कंसियर्ड सर्विसेज में से आता है जो भी सर्विसे जैसे आपको एक एक्जमपल देता हूं अगर किसी ने गाड़ी खरी धी यूएस के अंदर हमारी कंपनी की काद्त होती है तू परसेंट यानि अगर किसी ने बीस हजा डॉलर की गाड़ी खरीदी तो टू परसेंट होते हैं चार्सो डॉलर तो यह चार्सो डॉलर कंपनी डालती है ग्लोबल रेविनिव शेर के अंदर यानि हर चीज में से आर मोबाइल में सब्सक्राइब करने वाली है फिर हो सकता है आगे चलके हमारे इंडिया में जल्दी से चालो हो जाए जो जो हो मैं इस तरह से समझाता हूँ कि एक बोनस है इसको मैंसा इंकम नहीं लेंगे इसको ऐसा बोनस लेंगे क्यूंकि यह इसके अंदर कोई एक fixed amount अभी starting में नहीं है कि हम बोल सकते कि हर मेने हमको इतना मिलना लेकिन आगे चलके जब company launch करेगी इसको तब हमारे को amount पताएगी उस amount तक हमारे को फिर बाद में हर महीने उतना amount मिलते रहेगा ये income आपको हर महीने मिलती है तो company ने global revenue share में दो पूल्स बना है पूल वन और पूल टू जो पूल वन है और पूल टू है उनक दोनों में equal share जाता है जैसे मैंने अभी आपको बता है किसी ने 20,000 की गाड़ी ली 400 डॉलर जो 2% purchase value के हुए तो याने 200 200 दोनों पूल्स में जाएगे तो यह पूरा जो revenue है हमारा यहां से हमारे क तो company globally सबको पे करेगी जो इसके अंदर qualify तो इसकी qualification क्या है जब आप founder member बनते founder member बनने का मतलब यह है कि आपने अपने 10 लोगों को enroll किया है इसको हम 10 in pain भी बोल दें अगर आप अपने जो sign up है अगर आप अपने back office में देखेंगे तो वहां पर आपको लिखा रहेगा पी इन पेन का मतलब है personally enrolled network पर्सनल enrollment network ठीक है तो जो भी founder member बन गया ने जिन्नोंने भी अपने 10 कर लिए जिन्नोंने भी अपने को 10 in pain क्वालिफाय कर लिया तो company उनसे कहेगी कि आप आपको नीचे भी उनके 3-3 होने चीए सब 10 लोगों के नीचे में जब 3-3 charter members हो जाते तो आप क्वालिफाय हो जाते हैं pool 1 के लिए फिर जब इन 10 के भी 10 हो जाते हैं यानि आपके 10 जो charter members है अब ये भी founder members बन जाते हैं तो company आपको क्वालिफाय करती है pool 2 की income के लिए तो यह बहुत ही बढ़िया और बड़ा amount है वेट करते हैं company launch के time में हमारे को इसके वारे में officially ज्यादा बताईगी तो यह हो गया हमारा bonus income अब आते हम second income second income है purchases के उपर cashback यह जो cashback है यहां पर हमारी company की जो bank के वो action में आती है यहां पर हमारी company की bank हमको visa debit card देने जा रही है worldwide जो लोग भी signed up है as a free member और चार्टर member यह founder member लेकिन उन सब की जिनकी KYC हो गई है अब very soon company KYC चालू करने वाली है जहां पर हमारे documents upload करने जो भी information हम दालते है registration के वक्त हमारे को ख्याल रखना है कि वहां पर हम जैसे photo ID जो number हम उसमें डाल रहे हैं उसी के तरह जहां पर जैसे नाम लिखा वैसे लिखना है जब KYC हो जाएगा तो फिर company उनको debit card ship कर देगी जैसे the card मिलेगा यह आप इस card के जरी अब आप purchase करेंगा अगर आप charter member founder member है तो आपकी जो commission account है वो इस card के साथ लिंग रही है ठीक है company ने हमारी एक bank के साथ tie-up किया है Alliance कि यह पूरी worldwide उसके बारे में भी company launch के समय बताएगी तो हमारे को कोई भी फिकर करने की ज़ुरत नहीं है जो free members हैं उनको बताया जाएगा January में कैसे उनको अपने card में पैसे लोड़ करने और फिर उनको load करकर अपनी purchase करनी है तो हमारा जो second plus point मैंने आपको बताया था initially वह है यह card इसका मतलब यह हुआ कि हम इस card से कहीं भी purchase करें दुनिया के अंदर जब भी यह card swipe होगा हमारी company की bank one percent guaranteed cashback हमारी company को देती है और हमारी company क्या करेगी इस one percent को लेकर हमारे TBS में आने हमारी matrix में दालती है company is matrix की जगा TVS इसको बुलाती है टीम building structure ठीक है हम एक structure बना रहे हैं जाम हम टीम बिल्ड कर रहे हैं तो टीम building structure के अंदर companies one percent को divide कर देती है distribute कर देती है दस levels के अंदर यानि इसका मतलब हुआ हर एक के हिस्से में कोई भी purchase हो नीचे में दस levels के अंदर तो उसका zero point one percent share आता है एक example हम लेते एक visualization करते हैं जिसको हम यहां पर projection भी बोलते हैं ठीक हम project करके देखते हैं कि इसमें potential कितना कमाईगा मानके चलते हैं कि हमारी matrix eighty eight thousand five hundred and seventy two में चार्टर मेंबर से फिल्ड होगी है totally filled up है सब active है ठीक है सबको card भी आ गया अब हम यह भी मानके चलते हैं कि इन सब eighty eight thousand five hundred and seventy two चार्टर मेंबर्स ने कम से कम तीन free members sign up किये ठीक है क्योंकि सब तो networking नहीं करेंगे majority सब free members रहेंगे फिर बाद में उनको company अपग्रेड की feature देती है जा अपग्रेड कर सकते हैं as a charter member तो initially यह सब free members हैं तो यह free members भी अपनी purchases करेंगे तो eighty eight thousand five seventy two into three plus eighty eight thousand five seventy two यह आपको एक figure देगा तीन लाख चौवन हयार गी अब मानके चलते हैं कि यह तीन लाख चौवन हयार जो लोग हैं जिन सब को card मिल गया हमारी company की तरफ से यह अब किस इस महीने के अंदर इन्होंने 100 डॉलर की पर्चेस किए ठीक है अलग अलग पर्चेस इसकी total 100 डॉलर की पर्चेस किए सभी ने तो इसका one percent value होता है one डॉलर याने हमारी जो आर बैंक है वो आर नेटवर्क को one dollar credit करेगी आर नेटवर्क हमारे टीवी एस में one dollar को distribute कर देगी याने हम सब को इनके उपर मिलेंगे 10 cents याने every hundred के उपर 10 cents होगे more or less तो अगर इसको आप multiply करेंगे 354,000 लोगों की जो पर्चेस हुई उसके पर आपको 10-10 cents मिल रही है क्योंकि इन सब ने 100 dollar की पर्चेस की थी तो यह आपको figure आईगी 35,000 dollars की अब तो मैं सिर्फ एक example बता रहा हूं जहां पर सिर्फ 100 dollar की पर्चेस हुई है लेकिन अगर किसी किसी ने तीन में फ्री मेंबर्स की जगह पे पांच छे आट दस सौ मेंबर्स को बना लिया है किसी ने सब लोगों ने 100 dollar की पर्चेस नहीं किया कोई 100 की कर रहा है कोई 200 की कोई 300 की तो कोई 1000 की भी कर रहा है तो कोई ट्रेवल पर चले गया तो उसने 2,000 भी कर दिया तो इस इंकम का कोई अंतनी है थिका है तो ये जो इनकम हमारे को आ रही है कहां से यह इंकम हमारे को कंपनी शेर कर रहे हमाइजी कांपनी की बैंक शेर कर रहे कांसे मर्चणट फी में से ठीक है जब दुकान को के पास हम कार्ड यूज करते हैं कार्ड स्वाइप कराते हैं तो उनको एक फी देनी पड़ती है इस्विंग बैंक को जिसका कार्ड उनकी मशीन में स्वाइप हुआ है तो वहां से यह वन परसंट आता है याने अब हमने देख लिया यह जो तीन पर मेमर बनना ही है याने हमारे को अपने दस कैसे भी करने जैसे हम दस करेंगे अगर हमारे भी दस दस कर रहे हैं तो आटोमेटिक हम ग्लोगल रवेनी शेहर में सेकेंड पूल के अंदर कॉलिफाई हो जाएंगे इमिएटली तो बैसिकली यह पूरा प्लान है आप तो आप म कंपनी के पास अब दो दो फीचर्स आ रहे हमारे बैक आफिस में जो नेटवर्किंग की बैक आफिस है आरपे और आर मनी सिर्फ गैरंटी नहीं अभी कि आर मनी भी लांच होगा लेकिन कोशिच करेंगे और उमीद रखेंगे कि कंपनी दोनों को साथ में लांच कर ले आर लगाने को मिलेगा व तेनری को तो अरपे के जरीए कमपनी हमारे को हमारे जो कमिशन अमाउंट्ट में या डूसरे और ओप्शन हमारे को दे सकती है जैसे Western Union और Money Gram दूसरा जो आर मनी है आर मनी के अंदर feature सबसे main important है वो है international transfer of money जो कि हम wallet to wallet पैसे transfer कर सकते हैं to any charter member और founder member in the world तो इसके जरीए अब हम हमारी जो महिने की जो हम payment करते हैं तो वह भी अब इसके जरीए कर सकते हैं ठीक है तो बैसिकली यह पूरा मैंने आपको समझा दिया है अगर आपके पास कोई भी questions है या अगर कुछ समझ में नहीं है इस audio को फिर से सुनिए और अपने sponsor को यहां दिनों में आपको invite किया है उन से बात करिए वह आपको आपके doubts clear कर देंगे लेकिन यहां पर time is money यह जो हमारे को pre launch में मोका दे रही है company हमारे उसको पूरा फायदा उठाना है more or less 14th January को company की launch होगी तो इसलिए हमारे पास अभी पूरा समय पढ़ा है अपने तीन कम से कम करने का और founder member बने का ताकि जब जनवरी में company launch करने जाए global revenue share तो हम सब qualified होके बैठे रहेंगे और immediately हमारे को income वहां से आनी शुरू हो जाएगी तो बस यही था सब आर network corporation के बारे में उमीद है कि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ेंगे उमीद है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों की हम help करेंगे इस project के जरीए ताकि कोई भी बंदा इस दुनिया के अंदर खास करके कोई भी family financial problem की वज़े से अपनी लाइफ को enjoy करना न छोड़े तो अब मैं आप से इजादत लेता हूं I'm signing off now freedom from America Thank you